अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, इस वीडियो में आपको देंगे सऊदी के लेटेस्ट इंपॉर्टेंट अपडेट। ये वीडियो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट जो लोग अभी सऊदी अरबिया में रहते हैं, क्योंकि सऊदी गवर्नमेंट की तरफ से कई नई जानकारी दी गई है जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना बेहद जरूरी है। पहली अपडेट उनके लिए है जो लोग गोल्ड खरीदना चाहते हैं, क्योंकि गोल्ड में काफ़ी ज़्यादा गिरावट अभी देखने को मिली है। इसके साथ हम आपको बता दें कि एक गोली मारकर हत्या भी की गई है, जिसके बारे में आपको जानकारी होना चाहिए। हज उमरा को लेकर भी एक नई अपडेट है और कई अपडेट है, वो सारी अपडेट इस वीडियो में आपको बताएंगे। आप जरूर वीडियो पूरा देखिए ताकि आपको पूरी जानकारी मिल जाए। दोस्तों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले हम आपको बता दें कि आगे हम आपको लेटेस्ट अपडेट बताएंगे, लेकिन उससे पहले हम आपको बता दें कि अगर आप सऊदी अरब में गोल्ड खरीदते हो और अपने देश जाते हो तो आपको ये ध्यान रखना है, अगर आप बाईस कैरेट गोल्ड खरीदते हो, क्योंकि आपके देश में ज़्यादातर अट्ठारह कैरेट के गोल्ड चलते हैं और वहाँ पर अगर आप बाईस कैरेट देते हो तो ज़्यादातर सुनार को पता नहीं चलता है, इसलिए आपको अपना गोल्ड संभाल कर रखना है, किसी के चक्कर में नहीं पड़ना है। अगर आप सऊदी अरब में गोल्ड खरीदते हो चौबीस कैरेट का तो दो सौ आठ पॉइंट दस रियाल के हिसाब से आपको मिलेगा, बाईस कैरेट एक सौ नब्बे पॉइंट पचहत्तर रियाल का। इसके अलावा अगर आप बाकी गोल्ड खरीदते हो जैसे कि इक्कीस कैरेट का तो एक सौ बयासी पॉइंट जीरो आठ है। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट एक बेहद इंपॉर्टेंट अपडेट है जिसके बारे में आप सभी लोगों को जानकारी होना चाहिए। सऊदी अरब में एक महिला ने एक आदमी को गोली मार दिया, गंभीर हालत में उस आदमी को लेकर अस्पताल लाया गया, लेकिन ज़्यादा चोट की वजह से तुरंत उसकी मौत हो गई। सऊदी के अलजौफ पुलिस ने कहा कि महिला को अभी गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन हत्या और जो कारण है और जो पीड़ित के बीच संबंध है उसके बारे में अभी भी जांच किया जा रहा है। बताया जा रहा है कि मामले की जांच की जा रही है और इसके बारे में सभी जानकारी देना उचित नहीं है, इसलिए जो अन्य व्यक्ति हैं उनको भी गिरफ्तार करने के बाद में जनता को सूचित किया जाएगा। दोस्तों, सऊदी की अगली अपडेट एक इम्पोर्टेंट अपडेट है। अगर आप सऊदी अरब का हज उमरा करना चाहते हो तो आपके लिए एक इम्पोर्टेंट अपडेट सऊदी के हज उमरा मंत्रालय की तरफ से दिया गया है। मतलब विदेश से अगर आप तीर्थयात्री हो, आने वाले हो, तो आज बुधवार चौदह जुलाई से जो कार्य है वो शुरू कर दिया गया है, यानी जो आवेदन कार्य है वो शुरू किया गया है। लेकिन हम आपको बता दें कि तीस जुलाई दो हज़ार बाईस से देश के अंदर और बाहर उमरा औपचारिक रूप से शुरू कर दिया जाएगा। इसके लिए आपको देश के भीतर मतलब सऊदी अरब के अंदर एटमरना ऐप पर एक परमिट लेना जरूरी है। परमिट प्राप्त करने के बाद निर्धारित जो भी नियम है उसका भी आपको पालन करना होगा। दोस्तों, आगे आपको ध्यान रखना है कि सऊदी के मस्जिद नबवी रोजा शरीफ में नमाज के परमिट उन लोगों के लिए ही जारी किए जाएंगे जो लोग कोरोना वायरस से प्रभावित नहीं हुए, मतलब कोरोना वायरस जिन लोगों को नहीं हुआ है उनके लिए ही परमिट जारी किया जाएगा। ट्रस्ट या ट्रस्ट मतलब जो ट्रस्ट एप्लीकेशन है उसके माध्यम से ही परमिट जारी किया जाएगा। और ये भी कहा गया है कि अभी हज उमरा मंत्रालय की तरफ से पाँच साल से अधिक उम्र के बच्चों को उमरा जारी करने की अनुमति होगी।